सारंगढ़ बिलाईगढ़ जिले के ग्राम रानीगढ़ छुइया में उस वक्त खलबली मच गई जब लोग दशगात्र कार्यक्रम से भोजन कर बाहर निकले। दरअसल इस कार्यक्रम का खाना खाने के बाद 60 से अधिक लोग फूड प्वाइजनिंग का शिकार हो गए। समय रहते ही पीड़ितों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया। ग्रामीणों और पीड़ितों से मिली जानकारी के मुताबिक रानीगढ़ छुइया गांव में एक परिवार में भोज का कार्यक्रम रखा था, जहां रात में लगभग 500 से भी अधिक लोगों ने खाने में दाल भात सहित रोटियां और मिठाइयां खाईं, जिसके बाद एकाएक महिला बच्चों सहित पुरुषों की तबीयत भी बिगड़ने लगी। देखते ही देखते कई लोगों को धनसीर और बिलाईगढ़ के स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती कराया गया। वहीं दो बच्चों की तबीयत काफी बिगड़ गई, जिन्हें रात को ही बलौदा बाजार रेफर कर दिया गया। फिलहाल सभी खतरे से बाहर हैं और डॉक्टरों की निगरानी में सभी का इलाज किया जा रहा है।